तो यहाँ पे जाएंगे LIC डालेंगे गूगल पे यह LIC डाला जो यह वेबसाइट आ रही है LICIndia.in इसको क्लिक करना है प्लिक करने के बाद यह वेबसाइट ओपन हो जाएगी कुछ अड़र्टाइजमेंट भी आ सकते है जैसे कि यह अभी देखिए यह नया पॉलिसी का अड़र्टाइजमेंट आ रहा है इसको क्लोस करेंगे अभी यहाँ पे प्रिमियम सेक्षन में देखिए अपने को प्रिमियम करना है तो यहाँ पे देखिए दो-तिन ओप्षन दिए एक तो यह नया खरिदने के लिए यह लॉग इंटो कस्टमर पोर्टल पे प्रिमियम ओनलाइन अगर इसमें आप डिरेकली पेइमेंट करना च अपने काउंट बन जाता है और उसके बाद आप पूरा हिस्ट्री वहां पे रहता है यहाँ पर क्या है सिर्फ आप प्रिमियम बर सकते हो यह शॉटकट डिया है यह यहाँ पर मैं आपको दिखाई देता हूं देखिए पर प्रिमियम पर कर दिया क्लिक यहाँ पर आपको स करता हूं तो यहां पे देखिए policy number पूछ रहा है यह policy number डाल देने का अपना यह मेरा policy number है कि मैंने डाल दिया यहां पे instrument amount आपको यह भी पता होना चाहिए इस case में तो यहां पे देखिए अभी मुझे इसका पता नहीं कितना amount में दे रहा हूं क्योंकि मेरे दो है तो यहां पे आपको यह सब मालूम होना चाहिए तो better way आप जब वह जो पहला option में ने दिया है यह वाला login to customer quarter यहां से किया तो इकट्टा आ जाता है अगर आपकी number of policies होगी और आप सब का premium एक ही साथ में बढ़ना चाहते हो तो आप यहां पे क्लिक करिए को के करिए देखिए लोड हो रहा है अभी यहां पे आपको दो option आ रहे है एक तो आपका email से आप login कर सकते हो या mobile से में mobile से करने के कोशिश करता हूं यह सबसे बेतर है आपका जो भी register number होगा वो यहां पे डालिए प्रोसीड करेंगे OTP आएगा इस OTP देख रहा हूं यह आया है यह देखिए 663 749 और यह सब्मीट कर दिया मैंने OTP प्रीमियम पेमेंट यहां पे आ रहा है यहां पे क्लिक किया यह मेरी दो पॉलिशी है यह देखिए Conventional Policies Select All पे क्लिक किया दोनों पॉलिशी में पेमेंट कर सकता हूं यह देखिए टोटल में आ जाएगा आपको अभी दिखा देता हूं तो ते लिए दोस्तों पेमेंट करते हैं अभी यहां पे देखिए दो पॉलिशी का मैंने pen cosachna-PO 바 22002 पर पेमिंट कैसे делать यह देखिए दोनों पॉलिशी। यहां पे दोनों के साथ करें चेक अदुदर करनेगे यह अलर्ट आएगा यहां पे देखिए, पुरा डेटेल एक बार चेक कर लेजे, पॉलिसी नंबर हो गएरा, यह पॉलिसी नंबर है, 754-750, एक बार देख लेता हूँ, 750, आज यहां, तो चलिए, इसको चेक और पे करेंगे, अभी दोस्तों क्या होता है, बहुत सारे आप जो है, जो cashback देते हैं और फिर जो अपने को online payment या QR code scan करके अपने को payment करने को कहते हैं, तो यहां पे क्या होता है, कि बहुत बार problem आता है उन में, जैसे कि phone pay है, paytm है, या Amazon का payment है, यहां से आप जो payment करते हो, आपको cashback मिलने का, वो यह दिखाते है कि cashback मिलेगा, मिलता भी है, लेकिन क्या होता ह कि आप से जो payment किया है, वो हमारे आप दिखाए नहीं रहा, तो कैसे करें, तो यह बात में यह हो जाता है, problem हो सकती है, तो इसलिए क्या करना है आपको, आपको directly यह LIC का portal है, यहां पे पूरे detail आ जाएंगे, तो अगर इसमें कुछ problem आता है, तो आपको वो future में बहुत easy ज अच्छा रहेगा, तो यहां पे देखिए, दो option दिए, पेटीम और बिल्डेस, अभी यह tie-up है, यह अंदर है, LIC के अंदर है, साइट में, तो यहां पे को safe है, मैं बिल्डेस से करता हूँ, यह बहुत पुराना है, पेटीम से ही पुराना है, यहां पे देखिए, check and pay पे कर देते हैं, चलो, payment, अब UPI में भी अलग अलग है, आप यहां पे जाके, आप कहां इसे भी कर सकते हो, वैसा कोई problem नहीं, because we are under LIC only, we are operating, we are not going to G-Pay and opening from your mobile and then paying, the better way, this is the best way, यहां पे मैं बिल्डेस करता हूँ, अब यहां पे मेरा यह है, 973 002 001 00, make payment करेंगे, यहां पे करेंगे, यहां पे देखे, मैं payment कर रहा हूँ, beam app through, मैंने beam app open कर लिया है, यहां पे मैं मेरा यह डाल देता हूँ, यह देखे यहां पे अलट आजाएगा, Approve to Pay पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे यह देखिए Beam App में आपको दिखा देगा यह 7085 का Premium Approve करेंगे यहाँ से यह देखिए यहाँ पे मैं मेरा Pin डाल देता हूँ यह डाल दिया मैंने Pin और OK करेंगे तो Payment निकल जाएगा वहाँ से यह देखिए पेमेंट हो गया है और आप अभी स्क्रीन पर देखिए Payment सेक्सेस कूल करके यह भी आ गया है यह मैं क्लोज करता हूँ अभी मोबाईल का यह मेरा पेमेंट हो गया है अब यहाँ पे Payment अगनॉराजमेंट इमेजेटली आ गया और यहाँ पे जैसे मैं बोल रहा था आपको LIC देखिए LIC का यह Payment आ गया इसका आप प्रिंट आउट निकाल लीजिए और यह receipt जो है वो आपके अकॉंट में हमेशा रहेगी तो आप कभी भी यह देखिए Download receipt यह मैं आपको दिखा ही देता हूँ यह देखिए मैंने Download किया है यहाँ पे आया है यह खोल के दिखा देता हूँ आपको अगर आपको कुछ doubt है गाईज तो आप जरूर मुझे Comment section में comment कर सकते हो यह देखिए यहाँ पे है अब इसका प्रिंट आउट नहीं निकाला तो भी चलेगा यह आपके पास safe रहेगा कोई problem नहीं है आज कल यह digitization की वज़े से दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो जरूर लाइक, share और subscribe करिए मेरे चैनल को क्या है बहुत सारे लोग सिर देखते हैं तो मेरा subscriber नहीं बढ़ रहा है तो प्लीज मैं आपको request करता हूँ कि subscribe कर लीजिए और अगर किसी को share करना है तो आप कर सकते हो thank you guys, bye bye